22 जनवरी को Ayodhya में भगवान Ram lala की प्राण प्रतिष्ठा है। Ayodhya नगरी सज रही है और अब सज रही है इस तरह के फूलों से। गेंदा के फूल की मालाओं की देखिए संख्या ढेर लगे हुए हैं यहाँ पर, पीले और आपको बताऊं कि भगवे कलर के गेंदा फूल के माला। और जो मुझे बताया गया है कि अभी ये 10 ट्रक आया है, 7 ट्रक और आएगा और ये पूरा 22 तारीख से पहले 21 तारीख तक Ayodhya की सड़कों पर इसे पूरे दोनों तरफ, सड़क के दोनों तरफ जिस रास्ते से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जाएंगे, इस पूरे रास्ते को इसी तरीके से सजाया जाएगा। और जगह जगह पे कई तरहों पे ये जो फूल के तोरण द्वार बने हुए हैं, जय श्री राम जिस पे लिखा जा रहा है, देखिए उसमें पत्तों का भी कॉम्बिनेशन लगाया गया है, फूल है गेंदा फूल का, और इस तरीके से जय श्री राम के तोरण द्वार अलग-अलग गेट पे, अलग-अलग सड़कों पे इस तरीके से लगाए जाएंगे। और ये जो जानकारी मिली है कि इसमें अं-, अंदर देखिएगा टेंट में जो है कि मजदूर जो है वहाँ पर फूल के लोग वो काम कर रहे हैं। उत्सव हमारे साथ हैं। उत्सव, ये कौन सा फूल लेके आप घूम रहे हैं?
एक सेकंड एक सेकंड।
ये, ये जो फूल है ये कौन सा फूल है?
गुलदावरी का है।
तो क्या क्या फूल है, कहाँ से आए हैं और क्या तैयारी हो रही है?
इस समय हमारे पास जो है आप देख रहे हैं ये कलकत्ता का गेंदा है, गुलदावरी है, बेल्जियम का कंट्री सिटी का है और ये हमारे तो तरह तरह के यहाँ पे फूल हैं हमारे यहाँ और हम पूरी Ayodhya को राममय कर देना चाहते हैं फुल सुंदरता के साथ में।
हम्म, तो कहाँ पर कैसी सजावट, जैसे मैं देख रहा हूँ एक जय श्री राम बन रहा है, ये कहाँ पे लगेगा?
जैसे जैसे जय श्री, ये सीताराम है, ये सीताराम है, ये जय श्री राम है।
हम्म,
ये जो हमारे रोड डिवाइडर हैं, ये रोड को सजाने के लिए है, बाहर से बैरिकेटिंग के लिए जो सुंदरता अधिक से अधिक हम बढ़ा सकें, जो पुष्पों की सुगंध से हम इस पूरी Ayodhya को राममय बना देंगे।
हम्म, तो देसी और ये विदेशी फूल भी हैं।
जी जी, दोनों हैं।
तो जैसा आप उत्सव ने कहा हमें कि सीताराम, जय श्री राम, इस तरीके से देखिए फूल और ये पैकेट उधर जो रखे हुए हैं वो सब विदेशी फूल के पैकेट हैं। हम चलते हैं अंदर में कैसे काम कर रहे हैं उसकी एक झलक दिखाता हूँ आपको। चारों तरफ फूल ही फूल हैं और पूरे Ayodhya शहर को चूँकि ऐतिहासिक दिन है तो किस तरीके से ये देखिए लोग लगे हुए हैं, सब काम कर रहे हैं। यहाँ पर अगर दिखाऊँ आपको कि जो फूल और पत्ती दोनों का कॉम्बिनेशन मिलाकर लड़ी बनाई जा रही है और इस सड़क के दोनों तरफ तोरण द्वार बनाए जाएंगे और साथ ही सड़क के दोनों तरफ जो रास्ता रहेगा बैरिकेडिंग पर उनको फूलों से सजाया जाएगा। और इस तरीके से 22 तारीख को Ayodhya ऐसे फूलों से सजी हुई दिखेगी, ये प्रयास किया जा रहा है। और 21 तारीख को ही सब कुछ सजा दिया जाएगा, ये प्रयास है और ये कोशिश है इन फूल मालाओं से Ayodhya को सजाने की। कैमरामैन सुभाष के साथ पंकज झा, TV9।